नमस्कार स्टुडेंट्स मैं सुनील भट गवर्मेंट पॉलिटेक्निक कोलेज डुंगरपूर राजस्थान से आज हम जो टोपिक स्टटी करेंगे सब्जेक्ट कोड 208 यानि थर्मोडाइनमिक्स IC इंजिन में इंजिन परफॉमेंस और उसमें जो टोपिक है एनर्जी बैलेंस शीट एनर्जी बैलेंस शीट एन्ड एफिशेंसी सबसे पहले देखिए एनर्जी बैलेंस का मतलब क्या है मालीजे यह इंजिन है इस इंजिन में फ्यूल बर्न यानि फ्यूल का मतलब पेट्रोल डीजल जलाने के बाद हीट यहां सप्लाई की जाती है जब कंबशन होगा तो इसके अंदर हीट जनरेट होगी वह इस इंजिन के लिए इंपुट हो जाएगा अब हीट जनरेट होने के बाद जब इसका वो हीट कहां कहां जाएगी तो पॉसिबिलिटी जितनी भी बनती है वो यह कि इसका कुछ पार्ट वर्क में कनवर्ट होगा इस यह जो हीट सप्लाई की गई उसका कुछ पार्ट वर्क में कनवर्ट होगा यानि मेकेनिकल वर्क जो भी फ्लाई वील पर मिलेगा इसका कुछ पार्ट एग्जोस्ट हीट में जाएगा यानि एग्जोस्ट सिस्टम के थूँ जो हीट बहार जाती है उसमें अगर ये इंजन के अंदर कूलिंग सिस्टम अवलेबल है air कूलिंग या water कूलिंग तो इसका कुछ पार्ट heat का कूलिंग में जाएगा और बाकी बचा हुआ पार्ट इसका radiation में जाएगा radiation का मतलब open environment में जो radiation होता है किसी भी hot body से open environment में तो इस तरीके से जो 100 unit जो QS supply हुआ तो उसका जो part इन 4-5 parameters में जाएगा mechanical work, जो flywheel पर work हमें अपलब्द होता है, exhaust में जो environment में waste जाती है cooling system के थूँ जो environment में जाती है और उसके अलावा radiation में तो यहां हम कह सकते हैं कि इसको अगर mathematically लिखना चाहाएं तो कुछ इस तरीके से हम लिख सकते हैं Q supply will be equal to W plus Q exhaust plus Q cooling plus Q radiation W Qs बराबर W plus Q exhaust plus Q cooling plus Q radiation यह होगा work, useful work, यह होगा exhaust जो environment में waste जाती है, यहां पर cooling system में cooling system से related heat और यह R का मतलब radiation अब individual इन सारे जो parameters है, यानि जो भी heat supply होता है उसका कुछ percentage work में, कुछ percentage exhaust में, कुछ percent cooling में और कुछ percent radiation में consume होता है तो किसी existing engine के लिए यह सारे parameters हम कैसे find out कर सकते हैं और इसी से जुड़ी होई efficiencies हम कैसे find out कर सकते हैं वो सारे चीजें जो calculate करने के methods हम one by one study करेंगे सबसे पहले हम study करेंगे QS, यानि heat supply किसी engine के लिए heat supply कैसे measure करते हैं students हम में यह समझते हैं कि heat supply कहां से आती जब किसी engine में fuel supply जाती है जितनी fuel supply होगी, जिस rate के साथ fuel supply होगी उसी rate के साथ उसमें heat generation होता है मान लिजे किसी particular engine के लिए M dot will be equal to यह है fuel flow rate fuel का मतलब diesel या petrol fuel flow rate और Cv, Cv का मतलब होता है calorific value of fuel calorific value of the fuel तो heat supply जो होगी उसका expression हम लिखेंगे M dot into calorific value यानि fuel की mass flow rate को calorific value से multiply करेंगे तो heat supply आईगी next parameter हम निकालेंगे work w अब किसी engine के लिए work हम कैसे निकालेंगे work हम निकालेंगे flywheel पर यानि flywheel engine से जुड़ा हुआ जो router होगा उस पर power आएगी और with the help of dynamometer हम इसको calculate करेंगे with the help of dynamometer हम इसको calculate करेंगे तो engine के flywheel पर हम rope brake या proni brake मान लिजे ये flywheel है तो यहाँ पर rope apply करके rope brake apply करके और यहाँ पर दो reading आ जाएगी r1 r2 यह मान लिजे dial gauge है तो जो इसमें torque होगा torque will be equal to r1 minus r2 into d by 2 तो mechanical work mechanical work w will be equal to w जो होगा वो होगा torque into rotational speed के बराबर होगा और torque जो दोनों weight gauge जो है उनकी reading आएगी r1 minus r2 into d by 2 और rotational is field होगी 2 pi n by 60 इसी को और simplify करेंगे तो w की value आ जाएगी r1 minus r2 pi d n by 60 इस तरीके से हम mechanical power calculate करेंगे तीसरा parameter हम निकालेंगे exhaust यानि heat lost in exhaust system exhaust heat q exhaust यानि जब भी कोई engine चलता है तो उसका कुछ part exhaust system में जाएगा मान लिजे ये engine है हमारा इस engine से जुड़ा हुआ exhaust system है इस block को मैं engine से रिप्रेजेंट इस engine को मैं इस block से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ exhaust system को मैं इस वाले block से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ जो भी engine की heat जो environment में release होगी जो waste जाने वाली heat वो इस exhaust system के थूँ जाएगी इसकी heat को अगर हम measure करना चाहते हैं तो हम इस heat को इस जो exhaust smoke में जाने वाली heat को हम heat को हम transfer करेंगे एक दूसरे water supply system में और उस water supply system में जो heat receive होगी वो इस exhaust से जाने वाली heat के बराबर होगी तो इसके थूँ हम एक heat exchanger के थूँ हम water circulate करेंगे ये inlet हो जाएगा ये outlet हो जाएगा ये temperature जिस temperature पे होगा उसको T1 इसको T2 नाम देंगे उसके बाद ये m.water supply की जो rate होगी इस heat exchanger के थूँ तो heat supply by exhaust equal to जाएगा इसके जाएगा जाएगा ये शके एक्षाएगा जाएगा ये चारेंगे exhaust heat will be equal to heat received exhaust heat will be equal to heat received by water वाटर और इसकी वेल्यू हम निखेंगे m.exhaust इंटू specific heat of water CW T1 minus T2 यह expression हम use करेंगे exhaust heat find out करने में next parameter हम जो calculate करेंगे वो होगा cooling heat cooling का मतलब होता है कि engine over temperature ना हो जाए यानि engine का temperature जरूत से ज़्यादा ना चला जाए उसको बचाने के लिए cooling substance का circulation किया जाता है कहीं जगे वो water cooling होता है कहीं जगे air cooling होता है तो माली जगे यह engine है हमारा मैं इस circle से engine को represent कर रहा हूँ अगर इसको cool करना होगा तो इसके around हमें water circulation करना पड़ेगा तो अगेन एक inlet water supply हो जाएगी और एक आउटलेट तो इसका temperature में T3 इनलेट पर देता हूँ T4 आउटलेट पर और M. cooling इस तरीके से लिखते हैं तो इस case में जो equation बनेगी जो expression बनेगा वो कुछ इस प्रकार से होगा cooling में जितनी heat consume होगी वो water के द्वरा लिखी जाएगी cooling heat equal to cooling heat will be equal to heat taken by water cooling heat will be equal to heat taken by water तो expression हमारा कुछ इस तरीके से होगा M. cooling water into specific heat of water T3 minus T4 इस प्रकार से हम cooling circuit के लिए heat transfer हम निकालेंगे अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो heat supply हुआ उसका कुछ part cooling में गया कुछ part exhaust में गया कुछ part mechanical work में गया तो बचा हुआ पार्ट कहां जाएगा heat का कुछ percentage बचेगा वो radiation में जाएगा यानि engine जो की एक hot body होता है तो अपने चारो तरफ engine जो की एक hot body होता है वो अपने चारो तरफ radiate करता हीट और यह heat कलाईगी QR radiation तो इसको find out करने के लिए कोई expression यहाँ पर available नहीं है तो हम इसको क्या करेंगे क्योंकि जो heat supply हुआ उसका जितना भी part cooling exhaust और mechanical work में consume होता इसके अलावा जो बचा हुआ part होगा वो radiation में माना जाएगा तो qr will be equal to qs minus q exhaust minus q cooling minus work इस expression से हम radiation heat calculate करेंगे तो किसी भी existing engine के लिए यह सारी चीज़े निकालना कहलाता है heat balance अब इससे जुड़ी होई कुछ efficiencies जो होती है उसे देखिए brake efficiency जो होगी वो mechanical work divided by q supply यह पर एक थर्मल efficiency होगी और यही जितना परसेंटेज कूलिंग का या exhaust का या radiation का कम होगा उतना वर्क में contribution जादा होगा वर्क में contribution जादा होगा तो हमारी efficiency बढ़ करके आएगे थैंक्यू